अस्सलाम वालेकुम। हाँ, कैसे स्टूडेंट, ठीक हैं आप? अल्लाह पाक खुश रखे, ज़िंदगी सेहत दे, आपको कामयाब करे। जी बेटा, आज हम पढ़ेंगे Homozygous, Hetrozygous n the Hemizygous. ये कुछ स्टूडेंट्स ने कहा था कि आप हमें ये बता दें, कंसेप्ट क्लियर नहीं है। तो बेटा छोटी सी वीडियो है, कोई बहुत बड़ी नहीं है, आपको फटाफट कंसेप्ट समझ में आ जाएगा मिनटों में, इसलिए आप इसको देख लें पूरा, बहुत छोटी सी वीडियो है। होमो मीन्स होता है बेटा सेम, तो आप ये देख रहे हैं इसमें सेम अलील हैं, लिखा है ना नीचे अलील्स आर सेम। इसके बाद देखें हेट्रो, हेट्रो में अलील कैसी होती हैं, डिफरेंट है, यानी सेम मीन्स क्या है, डोमिनेट डोमिनेट। यहाँ आप देखें बी से इसको यूँ जाहिर किया, एक कैपिटल एक स्मॉल, कैपिटल मीन्स क्या डोमिनेट, और ये रिसेसिव कैरेक्टर है, डिफरेंट है। और हेमी मीन्स क्या होता है बेटा, half, hemi means half means half chromosome के ऊपर जो है वो अलील होती है। और ये किसका होता है, मेल का होता है। ये एक्स क्रोमोसोम्स हैं, फीमेल के क्रोमोसोम ऐसे होते हैं, ये फीमेल के क्रोमोसोम ऐसे हैं, और मेल के क्रोमोसोम में एक क्रोमोसोम का साइज़ जो एक्स है वो फीमेल जितना होगा बड़ा होगा, और जो उसका मेल का अपना वाई क्रोमोसोम होगा वो छोटे साइज़ का होगा, और उस पर कोई अलील भी नहीं होगी। ठीक है, आपने ये वाली बात याद रखनी है कि मेल पर यानी वाई पर मीन्स कोई भी अलील नहीं है और एक्स पर अलील है, और इसीलिए कोई अलील नहीं है। तो आप देख रहे हैं कि हाफ क्रोमोसोम जो है इसमें हाफ पर अलील है, ये देखें यहाँ से इस हाफ पर अलील है, इसलिए इसे हेमी कहा गया है। ठीक है, इसके बाद बेटा देखें यहाँ पर Homozygous और Hetrozygous का फ़र्क आपको नुमाया करने के लिए ये दोनों आप देख रहे हैं कि कैपिटल बी बी है, मीन्स क्या है, Homozygous अलील है इस पर, और कौन सी है ये, ये डोमिनेट कैरेक्टर है। और यहाँ देखें यहाँ भी क्या है, होमो है, लेकिन दोनों क्या हैं, रिसेसिव हैं। लेकिन यहाँ आप देखें यहाँ पर क्या है, एक कैपिटल एक स्मॉल मीन्स एक डोमिनेट है और एक रिसेसिव है, और इसमें भी क्या है, एक डोमिनेट और एक रिसेसिव है। तो ये क्या होंगे हमारे पास, आपको यहाँ कंसेप्ट क्लियर हो गया होमो का और हेट्रो का। ठीक है, होमो मीन्स सेम, वो सेम कैसे हो सकते हैं, या तो वो सेम डोमिनेट कैरेक्टर रखेंगे या क्या है वो रिसेसिव होंगे जो होमो होंगे। होमो की मीनिंग ही सेम है जी। इसके बाद देखें ये हमने आपके लिए ड्रॉ किया है ताकि आप देखें और समझें इसी चीज़ को। अलील देखें यहाँ पर क्या है, दोनों एक जैसी अलील हैं, मीन्स क्या है, capital capital means dominate dominate. यहाँ देखें डोमिनेट और रिसेसिव, और ये क्या है, नॉन अलीलिक क्रोमोसोम है। कौन सा वाला, ये देखें ये जो स्मॉल साइज़ का है ये मेल का क्रोमोसोम है, ये नॉन अलीलिक क्रोमोसोम है। क्योंकि मेल में आप देखें एक्स वाई दो क्रोमोसोम होते हैं, तो एक्स पर क्या है अलील आपको सी नज़र आ रही है, वाई पर नहीं है। और हेमी का मतलब हमने आपको बता दिया कि हाफ होता है।
इसीलिए बेटा ये वाली बात भी दूसरी याद रखें कि हमेशा इस बात का रिस्पॉन्सिबल एक मेल ही होता है कि जो पैदा होने वाला बच्चा है वो बेबी है या बाबा है, क्योंकि अगर मेल का एक्स फीमेल के एक्स से मिलेगा तो बेबी होगी, और अगर फीमेल का एक्स जो है मेल के वाई से मिलेगा तो बाबा होगा। लेकिन यह है कि फ़ीमेल के पास ओनली एक्स होता है, वो वाई दे ही नहीं सकती, और जो मेल होता है सिर्फ वहाँ से वाई मिलता है जिससे कि बेबी या बाबा होता है। इसमें फ़ीमेल का कहीं भी कोई भी कसूर नहीं है बेबी या बाबा के लिए, ठीक है। अच्छा बेटा, इसके बाद है नेक्स्ट, हमने इसी की डिटेल आपको बताई है ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। यहाँ पर भी आप देखिए हमने आपको क्या बताया है कि X, X जो है, आप ये देखें एक्स और एक्स दोनों, ये जो आपको ऊपर हमने दे रखा है ये कैपिटल है, मीन्स Homozygous डोमिनेट ट्रेट है, और ये क्या Homozygous रिसेसिव ट्रेट है। होमो हो गए एक जैसे यहाँ पर, लेकिन देखें एक कैपिटल और एक स्मॉल है, तो it means क्या है, ये Hetrozygous लेकिन डोमिनेट है। डोमिनेट आगे चल के हम आपको जब बताएंगे तो आपको पता चलेगा एक कैरेक्टर भी डोमिनेट अगर होता है तो फिर रिसेसिव जो है वो जाहिर नहीं होता और रिसेसिव सामने आएगा ही नहीं, क्योंकि वो रिसेसिव है, छोटा है, और डोमिनेटिंग कैरेक्टर ही दिखाई देगा, जबकि अंदर में कितना भी रिसेसिव कैरेक्टर वो नज़र नहीं आएगा। इसके बाद देखिए बेटा क्या है, female can be homozygous, Hetrozygous. Female देखें एक जैसा आपने देखा साइज क्रोमोसोम का, तो फीमेल Homozygous भी हो सकती है, Hetrozygous भी हो सकता है उसका chromosome. About the specific trait on the X chromosome, क्योंकि एक्स क्रोमोसोम है तो उस पर कैपिटल ए ए भी हो सकता है, स्मॉल ए ए भी हो सकता है, और capital and small A A भी हो सकता है। अब ये है कि हम यहाँ पर जो है अलील को ज़ाहिर किया ए बी सी डी किसी भी चीज़ से ज़ाहिर किया जा सकता है, इसके लिए कोई ऐसी स्पेसिफिक प्रोनाउंसिएशन नहीं है, तो वो जिससे भी ज़ाहिर करेगा साइंटिस्ट या जो भी क्वेश्चन है, प्रॉब्लम्स हैं, वो आप उसी हिसाब से देखेंगे। बस आपको ये पता हो कि उन्होंने जो कैपिटल से ज़ाहिर किया होता है वो डोमिनेट है और जो स्मॉल लेटर से ज़ाहिर किया होता है वो रिसेसिव है। इसी तरह टर्म दा, यहाँ से देखिए हम अब आपको बता रहे हैं the term, ठीक है, कहाँ से ये रहा the term Homozygous and the heterozygous do not apply to two chromosome on men. Men के क्रोमोसोम पर होमो हेट्रो अप्लाई नहीं होगा क्योंकि उसके क्रोमोसोम पर सिर्फ एक पर अलील पाई जाती है। They are the Hemizygous, वो Hemizygous होता है। हमने ये आपको यहाँ Hemizygous का मायना हमने आपको मीनिंग बता रखी है कि Hemizygous की मीनिंग क्या होती है। तो Hemizygous मीन्स क्या है, यहाँ से ये हम बैक दोबारा से, ठीक है, ये देखिए हम आपको बता रहे हैं। ये देखें यहाँ पर क्या है हमारे पास, इसमें आपको एक्स पर कैपिटल ए नज़र आ रहा है, मीन्स ये डोमिनेट कैरेक्टर है, और ये आपको एक्स पर स्मॉल ए नज़र आ रहा है, मीन्स ये रिसेसिव कैरेक्टर है। तो क्या है, कैरेक्टर सिर्फ ओनली एक्स पर है, बाकी वाई पर नहीं है, और वाई पर होगा भी नहीं, क्योंकि ये Hemizygous जो है क्रोमोसोम्स हैं। ठीक है बेटा जी, अभी आपको अगर समझ आ गई है बात, कुछ पूछना चाहें तो आप पूछ लें, और छोटी छोटी सी वीडियोस होंगी जिसमें आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। इसलिए आप क्या करें, आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और उसके बाद आपको इंशाअल्लाह ताला इसका रिज़ल्ट मिलेगा। हर एक के साथ भलाई करें। छोटी सी बात अगर आपको समझ आ रही है तो आपके फ्रेंड को भी समझ आनी चाहिए, इस वजह से आपने उन्हें भी ज़रूर ये वीडियो भेजनी है, क्योंकि जब भेजेंगे तो इंशाअल्लाह ताला दूसरों की हेल्प करेंगे तो गॉड जो है आपकी भी हेल्प करेगा। और अल्लाह पाक हम कहते हैं, दुआ देते हैं कि अल्लाह पाक सबको कामयाब करे। और बेटा उस्तादों की दुआएं बहुत अहमियत रखती हैं, पेरेंट्स की दुआ, माँ बाप की दुआ, बड़े बूढ़ों की दुआ, बच्चों की दुआ, उस्तादों की दुआ। दुआ तो बेटा दुआ है, आप हर एक से दुआ लेने की कोशिश करें ताकि आपको दुआएं मिलें, और उन्हीं दुआओं के सहारे वो ऐसी एक अच्छी खूबसूरत लैडर होगी, ऐसी आसान सीढ़ी होगी कि जो आपको कामयाबी के रास्ते तक लेकर जाएगी। और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। एंट्री टेस्ट की अपनी तैयारी ज़बरदस्त रखें, परेशान बिल्कुल भी ना हों, और जब तैयारी करेंगे, पढ़ेंगे तो यकीनन आप कामयाब होंगे। और मेहनत कभी भी रायगा नहीं जाती है, ठीक है, मेहनत करें, आप कामयाब होंगे इंशाअल्लाह ताला। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।